अब बीना सच में बिल्कुल पागल हो, अरे हम लोग के पास बहुत पैसा है यार, पैसे क्यों कि कमी नहीं है, फाइव स्टार रुट्रल में जाकर खाना-खाऊ न कुछ पी हो मुझे तो यहीं खाना-खाना है, कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, खिलवा देता हूं, अरे बात प हेलो हुआ भाई मैं दॉस मिनिट पर पोच रहा हूं उदर कॉस्टमर के साथ में हूँ ओके ठीक है डॉन सर एक प्लेट का अरे भाई एक मिनिट मुझे बस यह बता हो तुम पराठा बेच रहे हो अच्छे तुम ओफिशिल कपड़े पहन के रखे हो हाथ में ब्रेंडड घड़ी है और दूसरे हाथ में आइफोन हमारे साथ कुछ मजक वजक कर रहे हैं यह तो मेरा मजबूरी है मज सिटी के अंदर मेरा बहुत बड़ा रेश्ट्रेंट ता तो ज्याता पईसा आने लगा तो इसी टाम में सर में ने गाड़ी लिया मोबाई ले लिया गार बनाया फिर अथानाक्ष मेरा रेश्ट्रेंट न आग लग गई सब कुछ पर बाग फिर मेरा सार इस्टा भी छोड आपके पैसे हैं थेक्यू सब तेखा इसलिए मैंने कहा था कभी भी पैसे का गबन नहीं करना चाहिए है ठीक है सभी बोल रहे अब पता चला में तुम्हें यह क्यो लाई थी कि मुझे पहले से ही पता था मैं शादी से पहले यह खाना खाने आती थी इनका खाना बहुत ट खाने जो हमारे पास है उसका शुक्र मनाना चाहिए क्योंकि किसी और के पास तो इतना भी नहीं है ओके चलो चलते है कि समय बहुत बलबान होता है किसी और के पास इतना भी नहीं है अरे भाई एक मुझे तर आएंगे आप अजे बाई बहुत बता रहे थे ना कि आपकी दुकानों में आग लग गई थी तो मैंना एक बात बोलना चाहता हूं आपको मेरी न मेंन सिटी मार्केट में दो दुकाने खाली पड़ी हूई है तो मैं सोच रहा था कि वो आपको दे दूँ आप अपना बापी से बिजनस चार्ट कर दो आपको क्या सब अपको लगे आप मुझे पैषे दे सकते हो तब आप मुझे पैसे दें से काली हकात हूँ आज इतनी बड़ी हेल्प कैसे हैं हाँ भाई ये बात तो आपने विकु सरी बोली है कि मैं आपको नहीं जानता है लेकिन हाँ जीवन में ना मैंने एक बात बहुत उच्छी सीखिया जो कि ये है कि पैसे ना हाथ का मेल होता है आज मेरे पास है कल आपके पास होगा और हो सकता है परसो किसी और के पास हो ये जीवन का ना समय ्छा रही है तो मैंने सोचा कि इंसान ही इंसान के कामा आता है और वैसे भी हम लोग को ना इंसानियत दिखानी चाहिए आज भाई मेरे पास पैसा है तो मैं आपकी मदद कर रहा हूँ कल से गर मेरे पास पैसा नहीं होगा तो कोई नहीं होगा ना कोई तो मेरी मदद करेगा तो हमारे अंदर ना इंसानियत होना चाहिए बस यही सोच के मैं आपके पास आगया और आपकी मदद करने का सोचा हूँ आपने सही कहा भाई आज मुझे भी सबक में और जिंदगी में कभी भी घमन नहीं करना चाहिए और बुरे समय में कभी भी हार नहीं मनना चाहिए विल्कुल सही कहा मेरे भाई और हाँ कभी भी मेरी ज़रूरत लगे ना तो मुझे याद कर लेना मैं हमेशा तुमारी मदद क क्योंकि आज अगर आपके पास बहुत पेसा है ना तो हो सकता है कल किसी और के पास भी बहुत पेसा हूए। तो आप सब लोगों से यही गुजारिश है कि यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए ताकि कभी कोई किसी की बेज़्जती ना करें और सब लोगों की इज़्जत करें